Welcome friends, आज मैं आपको Indian Army में रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं उसके बारे में बताऊंगा। क्योंकि जैसे हम बाहर रजिस्ट्रेशन कराते हैं साइबर कैफ़े में तो वो हमसे सौ से लेकर तीन सौ रुपये तक एक रजिस्ट्रेशन के लेता है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल से या अपने कंप्यूटर से Indian Army में भर्ती होने के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं। तो चलते हैं, तो हमें मैं बताता हूँ आपको कि कौन सी साइट खोलना है। तो हम अपना क्रोम खोलते हैं। क्रोम में join Indian army dot com खोलना है। इसका मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहाँ से ले सकते हैं। जैसे इसको खोलेंगे तो एक join Indian army government of India लिख के आएगा। इसमें एक कैप्चा कोड आएगा, वो हमने एंटर करना है। एंटर करने के बाद एंटर वेबसाइट लिख देनी है हमने। इसके बाद वेबसाइट खुल के आएगी। ये देखिए वेबसाइट खुल के आ गई है, join Indian army government of India. इसमें ऑफिसर सिलेक्शन और J C O oblique O R enrolment के बारे में पूरी जानकारी है, आप यहाँ देख सकते हैं। Officer selection notification, S S B interview, merit list, check eligibility, what's new, officer entry, apply या लॉगिन यहाँ कर सकते हैं। और J C O R enrolment, recruitment office कहाँ है, रैली प्रोग्राम कहाँ है, फाइनल रिजल्ट, चेक एलिजिबिलिटी, आप इसके लायक हो या नहीं, what's new, J C O oblique O R apply oblique login है। तो हम चलते हैं कि आज मैं आपको बताऊंगा J C O oblique O R enrolment कैसे होता है, क्योंकि कई लड़के गांव से आते हैं तो उनको पता नहीं रहता कि क्या करना है हमने। तो मैं आपको बताता हूँ कि आप ये अपने मोबाइल में भी इसको खोल सकते हैं, इस साइट को, और रैली से पहले, bharti rally से पहले इनरोल्ड हो सकते हो। तो जैसे ये लिखा है J C oblique O R enrolment, तो हमें इसमें क्लिक करना है अप्लाई या लॉगिन में। तो इसमें जैसे मैंने क्लिक कर दिया, अब नेक्स्ट पेज खुलता है। नेक्स्ट पेज में देखिए, इसमें आया only for J C oblique O R enrolment. तो यहाँ जैसे न्यू रजिस्टर, नया पंजीकरण करना है, जैसे हम नए हैं तो हमें नया करना है, तो आप ये पढ़ लेना। By setting up an account you can start your application to join the army, save any application you have started to come back to later, get information on for the events and activities. तो चलो हम नए रजिस्ट्रेशन है, न्यू रजिस्ट्रेशन, तो न्यू करेंगे। अगर आपने पहले से कर रखा था, ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, तो यहाँ यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा कोड लिखना है, उसके बाद हम आगे जाएंगे। तो हम न्यू रजिस्ट्रेशन है तो न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं। रजिस्ट्रेशन में क्लिक किया। इसके बाद देखो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन आ गए हैं, ये पहले हमने पढ़ना है। Important instruction to fill online application form, read all instruction to register carefully and then proceed further. ये दूसरा है check your job eligibility for joining Indian Army, J C O R and other, register for eligibility criteria, click here. अगर आपने अपने बारे में देखना है कि मैं इसके एलिजिबल हूँ या नहीं हूँ, तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्लिक करना है। थर्ड पॉइंट बोलता है if you are a new user click on registration tab, register registration table window will appear and fill up the fields your registration form. जैसे हम न्यू है तो हम इसमें हिंदी में भी लिखा है, आप हिंदी में भी पढ़ सकते हैं। तो हम आगे कंटिन्यू करते हैं। ये यहाँ है राइट साइड में कंटिन्यू बटन है रेड कलर का। ये देखिए पर्सनल डिटेल आ गई है। इसमें हमने आधार नंबर भरना है। तो फ्रेंड्स हम अपना आधार नंबर भरते हैं। जैसे मैं अपना आधार नंबर भर रहा हूँ तो मैं आपको समझाता हूँ कैसे कैसे फिलअप करना है। तो मैं अपना आधार नंबर भर रहा हूँ। ये मैंने आधार नंबर भर लिया। इसके बाद ये मांगता है कैंडिडेट्स नेम, तो मैं अपना नाम भर देता हूँ। ये नाम भर दिया मैंने। इसके बाद मांगता है फादर्स ऑब्लिक गार्जियन नेम, तो आप अपने फादर का या गार्जियन है तो गार्जियन का नाम भर दीजिए। इसमें पूरा नाम वैसे ही भरना क्योंकि आधार नंबर लिंक हो, हो रखा है, तो जो आधार नंबर में आपने लिखा है वही लिखना है। बाद में मांगता है mother's name, mother's name enter कर दीजिए। डेट ऑफ बर्थ मांगता है, तो यहाँ ऐसे बन के आएगा, तो आप अपनी डेट ऑफ बर्थ लिख सकते हैं। इसके बाद आपका ईमेल एड्रेस, एक आपका ईमेल एड्रेस होना चाहिए, या आप इसको भरने से पहले अपना ईमेल आईडी बना लीजिए।
ये सब फील्ड भरने के बाद आपने सबमिट करना है। तो चले हम सबमिट करते हैं इसे। सबमिट करने के बाद ओ टी पी वेरिफिकेशन आएगा। तो ओ टी पी वेरिफिकेशन ये हमारे ईमेल एड्रेस में आया है, तो हमें अपना ईमेल खोलना पड़ेगा, फिर ओ टी पी नंबर इसमें एंटर करना पड़ेगा। तो हम अपना ईमेल खोलते हैं। फ्रेंड्स, हम इधर अपना ओ टी पी लिखेंगे। जैसे मेरा ओ टी पी नंबर आ गया है यहाँ, ये मेरे ईमेल आईडी में, तो मैं इधर अपना ओ टी पी नंबर लिखता हूँ। इसके बाद हमें सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद नेक्स्ट विंडो खुलेगी और यहाँ हमारा पूरा नाम आ जाएगा। ये पूरा हमारा नाम आ गया। एक फॉर्म बन के आएगा, इसमें आपने क्या करना है क्या नहीं करना है यहाँ सब लिखा है। ये देखिए पूरा फॉर्म आएगा, इसको आप एक एक करके भरते जाना। जैसे candidate name, father name, mother name, date of birth, gender, वैवाहिक स्थिति, height, mobile number, email address, Aadhaar number, state, district, तहसील, ये सब भरने के बाद फिर नीचे एजुकेशन डिटेल आएगी, प्लस पासवर्ड रिक्वायर्ड, ये सब आएगा। इसके बाद इसे हमें सेव कर देना है। तो चलिए हम भरते हैं। आधे आधा फॉर्म तो इसमें भर रखा है जो हमने पहले अपनी इंफॉर्मेशन दी थी। हम जैसे ये मांग रहा है हाइट, हाइट लिख लेना आप अपनी, जैसे वन सिक्सटी लिख दी मैंने। Highest qualification, highest qualification eighth pass, matric, graduation, post graduation, engineering, तो हमने अपनी भर दी है यहाँ एजुकेशन। इसमें matriculation oblique tenth board, appearing या पास, तो यहाँ पर पास्ट में कर देना है। ये वो सॉरी वो ग्रेजुएशन का मांगा था कि आपने ग्रेजुएट कौन से अपेयरिंग है या पास्ट है, तो जैसे पास्ट कर दिया मैंने। आप कुछ भी कर सकते हैं, जैसे आप अपेयरिंग करें तो अपेयरिंग। और टेंथ आपने कौन से बोर्ड से पास की है, C B S E, I C S E, open board, others. और मैं सी बी एस ई में क्लिक कर देता हूँ। और मैट्रिकुलेशन टेंथ सर्टिफिकेट, उसका नंबर लिखना आपने यहाँ, उसका नंबर एंटर करना है। फ्रेंड्स, इसमें मैं नंबर जैसे एंटर करता हूँ, ये मैंने एंटर कर दिया। इसके बाद दूसरा, are you are remustering candidate, अगर आप रिमस्ट हो रहे हैं तो आप येस नो पे क्लिक कर सकते हैं। तो मैं इसमें नो पे क्लिक करता हूँ। फिर यहाँ मोबाइल नंबर मांग रहा है तो आप अपना मोबाइल नंबर लिख दीजिए। नंबर लिखने के बाद इसमें ईमेल एड्रेस है वो तो पहले से आ गया है, आधार नंबर आ गया, स्टेट, आप अपना स्टेट इसमें सेलेक्ट कर लीजिए जो आपकी स्टेट है। स्टेट जैसे कोई भी मैं सेलेक्ट कर देता हूँ, एक डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट भी कोई भी मैं सेलेक्ट कर देता हूँ, और तहसील, तहसील भी जैसे मैंने कोई सिलेक्ट कर लिया। फिर पासवर्ड, आपका यूज़र नेम, आपकी ईमेल एड्रेस हो जाएगी, और पासवर्ड जो आपने बनाना है वो आपका पासवर्ड होगा। तो पासवर्ड कुछ भी बना लीजिए आप। तो इसमें जैसे लिखा आया कि password must be combination of latest इतना one upper case, one lower case, one number, one alpha numeric symbol. तो आप इसमें पासवर्ड हम बनाते हैं। ये मैंने अपना पासवर्ड बना लिया। अब इसके बाद आपने ये कैप्चा कोड आ रखा है, इसे एंटर करके सबमिट कर देना है, सेव कर देना है। ये मैंने लिख दिया कैप्चा कोड, इसके बाद सेव कर दीजिए इसे। सेव ये इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि इसमें देखिए कुछ रेड मार्क आ गए। तो रेड मार्क क्या आ गए यहाँ, you can only select state district tehsil once, ensure you have domicile of selection. ये देखिए यहाँ कुछ तहसील में कुछ गड़बड़ मांग रहा है, तो इसे मैं चेंज करता हूँ। और ये पासवर्ड पासवर्ड को भी चेंज करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये सेव करने के बाद नेक्स्ट विंडो खुल गई है, इसमें हमारा पूरा वो लिख के आ गया बायोडाटा। और इसके बाद आपने चेक एलिजिबिलिटी चेक करनी है। अगर आप यानी इसमें देख देखिए जैसे पूरा फॉर्म आ गया, state, district, tehsil, date of birth, qualification, Z R O, A R O, height, gender, ये only male candidate eligible for O Rs and J C Os, marital status unmarried, are you remustering, yes या नो, नो ये हमने पहले किया था, आ गया। Do you belong to special category category select any one of the above, या चेक एलिजिबिलिटी कुछ भी कर सकते हैं, लद्दाखी हो या कुछ भी हो, गोरखा हो या अंडमान निकोबार वाले हो, ट्राइबल्स हो या son of brother army sport person हो, इसमें भी क्लिक कर सकते हैं। तो इसमें हम मैंने किया नॉन डिस्पेंशन कैटेगरी, हमने जनरल कैटेगरी में कर दिया हमने। इसके बाद है ये देखो, ये नीचे मेरे लिए आ गई है कि मैं कौन सी पोस्ट भर सकता हूँ। Religious teacher, graduate in any discipline, in addition requesting qualification his own religious, ये आ गया मेरे लिए। तो एप्लीकेशन not open अभी इसमें है नहीं है, लेकिन हमने अपना ये बना दिया, अपनी हमने प्रोफाइल बना दी है बस। अब जैसी कोई वैकेंसी आएगी तो हम अपना यूज़र नेम और आईडी लिख के अप्लाई कर सकते हैं। या इधर देखते हैं हम इसके लेफ्ट साइड में डैशबोर्ड में my profile apply online, तो इसमें देखते हैं अप्लाई ऑनलाइन में अगर कोई वैकेंसी है तो मैं आपको बताता हूँ। अभी मेरे लिए कोई वैकेंसी नहीं है। अगर मेरे से छोटे एज वाले और स्टूडेंट्स हैं तो उनके लिए पक्का इसमें होगी वैकेंसी। तो आपने देखा, हम ऐसे अपना Indian Army में ऐसे ज्वाइन कर सकते हैं एक आईडी बना के, क्योंकि आजकल सब कंप्यूटराइज्ड हो गया है, तो इसलिए हमें पक्का नॉलेज होनी चाहिए कि हमें अगर हम Indian Army में इनरोल्ड हो रहे हैं एज एन सोल्जर तो हमें ये नॉलेज होनी चाहिए कि हम ऑनलाइन अपनी आईडी कैसे बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम इसी साइट के होम में चलते हैं और अपना user name and password type करके देखते हैं कि हमारी आईडी चल रही है या नहीं चल रही। तो मैं बैक गया हूँ और इसमें फिर से मैं लॉगिन करता हूँ J C oblique O R enrolment में, इसमें मैं लॉगिन करता हूँ और इसमें हम अपना जो हमने अभी आईडी बनाई है जस्ट now वही डालेंगे। तो ये देखिए, ये तो मेरा पहले से बन के आ गई है। तो इसमें एक मेरे एज के हिसाब से एक मेरे लिए एक एप्लीकेशन है, ये है रिलीजियस टीचर, इसके लिए मैं भर सकता हूँ। तो ये देखिए, इतनी आसान से आईडी बनाना। तो आप भी आईडी बनाइए और Indian Army के लिए ज्वाइन करने के लिए तैयार हो जाइए। तो फ्रेंड्स, ये मेरी ये वाला टॉपिक आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए and share it. Okay friends, bye, have a good day.